एक सीख जल से जो हमें मिलती है वो ये है कि जब हम जल में देखते हैं तो हमें अपना प्रतिविंब दिखता है इस पश्ट्रूब से दिखता है किन्तु अभे दिखता है जब ये जल शांथ होता है स्थिर होता है जब ये जल अशांथ है स्थिर नहीं है तब हम इसमें अप सब्सक्राइब करते हैं एक यह बार हम ऐसा निरने लिते हैं जो हमारे भविश्य को एक शरिष्ट स्थान पर ले जाड़ता है यह मन अशान्थ है विचलित है दुखी है पिढ़त है तो कई बार हम ऐसा निरने लेते हैं जो हमारे लिए अनुच्छित होता है अब आप क्रोज से ग्रसित हैं या दुख से ग्रसित हैं तो कई बार आपने ऐसा निर्णाय लिया होगा जिसका आगे जाके आपको पच्चतावा हुआ होगा अब इन भावनाओं से तो हम दूर जाने ही सकते किन्तो इन भावनाओं का आप पर कितना प्रभाव होगा इस पर हम काम कर सकते हैं इस मन पर हम नियांत्र रख सकते हैं यह कि जिन चिनतन कीजे इस मन को शानत रखिये स्थिर हो जाईए और फिर निरह लीजे आए और मेरे साथ प्रेयम से कहिए राधे